Welcome back, आजके आमरा देखबो custom configuration, किन्तु practical द्याखार आगे, आमरा कीचु थियूरी जिनन होबु शे थियूरी कुलर मोदो थाकबे boot process, bootloader, कतो धाँने bootloader होए थाके, एबं तादेर मोदे की की पात्तक को आछे UEFI एबं legacy BIOS की, ताड़ा की भावे काच करे, एबं दूटो बायसेर मोदे की की पात्तक को आछे, सोंगे थाकबे vmr iocontroller type, एबं harddix type, तो शुरू करछी आजके वीडियो शुरू करवा अमरा boot process थेके, boot process टाकी आमादेर सिस्टेमे पार अन्हाँ थेके शुरू कोडे, आमादे स्कीने लोगिंग पेच आशा पोजन्तो, background डे जे प्रसेस चले, शेटे ही होला boot process तो प्रैक्टिकले जदिया आमी बोली, ताले आमाँ केरकों बोलता हावे, जकनी आमादेर लैप्टप बाग कम्पीटरे, पार बटन प्रेस कोड़ी, तो अमादेर मादार बोटे पूरे थाका CPU पार अन्हाए आमादेर जानी शावाई, जे CPU इंस्ट्रक्षन ना पेले CPU काज कोड़ता बाले ना, किन्तो एई समय आमादेर एई स्टेज है, main memory, empty थाके तो अमादे CPU की की कोड़ता है, वेट कोड़ता है, मादार बोटे पूरे थाका, फामवाई चीफेर, थेके इंस्ट्रक्षन आशा जोन्नो एई समय फामवाई चीफ की कोड़े, तार कीचु कोड़ एक्सिगूट कोड़े एबों, पोस्ट रान कोड़े, पोस्ट मींज पार अन सेल्फ टेस्ट, एई पार अन सेल्फ टेस्टर मोधे, मादार बोटे लेगे थाका, विविन नो विव शांड्पाई, एई फॉर्स टेजेगे की कोड़े, फार्मवाईर स्टोरेज डिवाइस के लोट कोड़े, स्टोरेज डिवाईसर मोधे आमादे डिक सेर, फास्ट सेक्टारे पूरे थाके बूर लोडार, जोदी आमादे फामवायर बूर्ड लोडार खुझे पाए हाई एबं ता देर मुद्धे कीकी पात्तोख को आचे सेटा जिना नोब तो आमी एई जागाट ता आश्ची एक्टू पोड़े तो आमी एक्टू एक्टू आमार पेस्टा के एक्टू नीचे दीके स्कॉल कोर्छी एबं आमी एई पेजे चोले एलाम एकाने आमादे द्या प्रूफम होच्छे लिनाक्स लोडर तो नाम देखे यामना कीचूटा धावना करते बाडी तो ग्रैवेर डेफिनेशन होच्छे एटा जीउनू पोजेक्ट ग्रैव लिलो होच्छे आमादे बाइडिफोल्ट लिनाक्स OSR आक्टा बूर्ड लोडर इंटरडक्शन होच् आमादे ग्रैव शाधानतों Windows, Mac, Linux, Unix, Binx, Solarius सपोट करे। किन्तु शेकेत्त्रे लिलो शुदु मत्रो Linux OS के सपोट करे। कम्पलेक्सीरी जोदी बोलते चाहिए ताले आमादे लिलो इजियार आमादे ग्रैप कम्पलेक्स, जीउए मूट मेनू ठाके ग्रैब लिलो तेको वाचिन-िज्डम ए तीन जन मीले आमाधे लीलो भूद लोड़ाटundai के डेवलप करे ग्रेफ होचे णीवड्रीफल्ट टाइप और ओल्डीफल्ट टाइप जिती लीडो आमादे पूलल्च पूत टाइब करें ग्रेफ के ड्राइब इंट्रडाक्शन तो एई दूटो टाइफ है वूड़ लोडर होए था कि तो आमी एखाने आवाद चोले आशी आमादे जिखाने आमरा छिलाम आमादे फार्मवायर की करे फार्मवायर स्टोरेज डिवाइस के लोड करे येभों आमादे डिक्स एर फास सेक्टर पुरे था बिसिकली फास्ट बुष्ट सेक्टर आमादे पूड़े थाके येटा 502 बाडो बाइटर होए थाके कीचू-कीचू modern बूड़ लोडर माल्टी बूड लोडिंग करे माल्टे बूडलोडिंग टाकी जमुन आमादे फास्ट मेन बुड़वलोडर राम है येभों तार पॉड़े आमादे सेकेड फिकी फिवूर疫 रान करेrix . जकने बुड लोडर रान होए एबं तार पड़े स्टेजे कांडनेल के मेमूरी ते रान करे लोट करे एई शुमाई जोदी आमादेर कौनों Linux अफवाइटिंग सिस्टेम होए थाके ताले से init प्रोसेस के रान करे जेटा आमादे Linux अफ्र मास्टर प्रोसेस एबं तार पड़े आमादेर ओन्नार नो प्रोग्राम के एकजिउट करे एबं फाइनाली रान लेबले जाए Windows अर्खेत्रे की Windows अर्खेत्रे Win init बोले exe के लोट करे एबं तार साथे शाथे की करे Services.exe ServiceController जोन्नो ElsassExe Local Security एबं अथोरिटिज जोन्नो एबं ElsamExe Local Session Management के रान करे एबं तार शाथे शाथे बिविन्नो ड्राइबर के इनिसिलाइज करे एबं GUI Interface के लोट करे परे स्टेजी चोलाया शे लोगिंग स्कीन तो एटाई होलो आमादे बूट प्रोसेस एई बूट प्रोसेस टा पूरोटाई कम्प्लेट करे आमादे फार्मवायर और इफार्मवायर दू धोर्णर होए थाके आक्ट अच्या अमादगे उयवड आक्ट होलो आमादे बायोस बाद लिगासी बायोस तो ओ इउये फार्मवायर टाइप जेटा गिए ठीक यह रख मुखते हो आ्र्मख़ छयो थाके और अमादे बसिग बाद लीगासी बायोस यह रख मूर्गत होए थाके तो EUFI BIOS टा की EUFI फुल्फर्म होलो, फास्ट टामी बोली EUFI फुल्फर्म होलो Unified Extensible Firmware Interface एटा सेम Firmware बा बायसर मोत ही काज करे किन्तो एर बेसिक डिफ्रेंस होलो एटा .EFI फाइल थाके एबांग एई EFI फाइल टा EFI बा ESP पार्टिशान एर मोध दे पोड़े थाके आमना देर EFI होच्छे Modern BIOS टेक्नोलोजी जेटा आमादे 9 zbyte फोजन तो harddisk partition सापोर्ट करे किन्तु आमादेर BIOS सुधुमात्र 2.2 TB एर पार्टिशन सापोर्ट करे UFI प्रोवाइट फास्ट बूट टाइम UFI फास्ट बूट सापोर्ट करे UFI अप्रेट एर इजी अप्रेट करे जाए किन्तु भाइसे फ्राम आजेतु EPROMER मोधे पोड़ा थाके ताई एर अप्रेड एक्टु डिफिकल्ट UFI अमादे सिक्वर बूट के सापोर्ट करे एबाँ आनसाइंट आनाथराइस आप्लिकेशन के प्रिवेंट करे तास्ताद साथे रूट कीट के प्रिवेंट करे रूट कीट होला आमादेर वान टाइप अमादेर अपार्टिंग सिस्टेम के काच कोत्ते अपार्टिंग सिस्टेमेर प्रोसेस के चेंजस कोरे थाके तो इताया एक्ध्रव के मेल रूट शेटा के प्रोट्रेक्ट को करे अमादेर युए फाई किन्तु आमादेर लिगासी भायास बावाईस यही ध्वाने ब्रोटेक्षन करे ना आमादेर UFI की होए 64 bit एबं 32 bit सपोट करे एबं एश्चाते आमादेर keypad, touchpad, mouse सपोट करे जेतु बायोस बाल लीगासी बायोस 16 bit सपोट करे ताई सुध मत्रों key navigation काच करे आचा एखाने आरेक्टे इंपोर्टेंजीनी सोलो आमादेर UFI dual boot सपोट करे ना जेतु आमादेर secure boot सपोट करे एबं unauthorized or unsigned application के प्रिवेंट करे रोध करे तो आमादेर dual boot थागले second OS के ओ unsigned application इसाबे चिन्नेतो करे तार जोन आमादेर UFI बायोस से आमादेर multi boot सपोट करे ना सेखेत त्रे आमादेर बायोस बायोस से multi boot सपोट करे लिगासी बायोस के बायोस के एरोकम देखते होए थाके एबंग एर साथे जोदी आमी UFI तुलाना कोडी ताले एर main path को होलो एर जे file ता एटा ए फाइल ता बायोसर फाइल ता पोड़े थाके EPDOM, Erisable programable, Read only memory मोद ते एर file ता पोड़े थाके आमारा जानी आमादे DL, F2, F10NR मोद ते प्रेज कोले आमारा बायोसर इंटर कोरते बाड़ी सामाडी कोडी UFI moot और legacy बायोसर मोद दे ताले आमा के बोलता हावे जे UFI provide better user interface जेटा आमारा छोबी ते देखलाम किन्तु legacy येटा basic active interface आमादे के प्रोवाइट करे UFI GPT partition scheme मने GPT partition support करे किन्तु आमादे legacy MBR partition support करे UFR boot first boot time किन्तु compare to UFI legacy boot slow boot process करे आमारा देखलाम UFI जे तो GPT partition support करे जे तो आमादे 9TB storage support करे किन्तु MBR partition जे तो आमादे legacy boot support करे से केत्रे आमादे 2TB 2.2TB storage device support करे UFI run करे 32 bit येवं 64 bit येवं support करे mouse touchpad navigation के किन्तु आमादे legacy BIOS 16 bit के support करे येवं सुधुमात्र की navigation के support करे पड़े जो दी आसी आमादेर एक्ट आगे येज एटा देखलाम जे एटा secure boot के support करे एबं unauthorized application unsigned application के prevent करे एबं dual boot के ओ support करे ना किन्तु आमादेर legacy BIOS आमादे secure boot के support करे ना एबं तास साथे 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 आमादेर dual booting system के support करे तो आमादा देखलाम जे boot process की boot process से साथे साथे आमादा देखलाम boot loader कतो दोहने होए थाके boot loader रे मोध ते पात्तोक की तास साथे देखलाम अमड़े UFI एबं legacy BIOS की एबं दूटर मोध दे बेसीक डिफ्रेंट की आया छे फोरे आमादेर चोले आशची आमादेर vmware iocontroller type आमादेर iocontroller type चार्थ होने आमादेर iocontroller type होए थाके एक्ट चे bus logic जेटा आमादेर parallel interface type एबं एटा older legacy version जेखाने आमादेर Windows 2000 एबं XP support करतो तार पड़े आमादेर जेटा एलो शेटा होलो LSI logic LSI logic 1 to advanced bus logic थेके एटा आमादेर parallel interface type एटा 32 bit support करे एर पर जे technology आमादेर समने आशे एटा होलो LSI logic sas जेटा आमादेर 2008 server थेके आमादेर काचे introduce होए एई technology एटा एटा बेसिकली serial interface technology एर पड़े आशे vmware para virtual जेटा virtual SCSI controller type एबं एटा आमादेर server के support करे आमादेर ESXi server के support करे एटा high throughput minimal processing support करे एबं एटा आमादे vmware base pair का support करे आमादेर समराइज कोड़ी ताले ACI SATA, ACI SATA की बोल चे OS type इस server एबंग desktop के support करे not as efficient as LSI logic sas और para virtual SCSI not for recommended high performance app बाना high performance app एज जोन आमादेर एई adapter टा यूज़ कर जाबे ना तार पड़े आशे बास logic एटा server यूज़ कर जेता पारे एटा older Windows OSS साथे support करे एटा 2TB पोजनतो harddick support करे तार पड़े आशे LSI logic parallel एटा server desktop दुधहनेर OS support करे थाके एबं एबं एटा server 2008 नीचे support करे LSI logic sas server desktop के support करे एबं 2008 एबं आट्टु तार उपरेर भास्टन के support करे एबं प्यार भार्च्वाल स्काजी एटा server support करे एबं लोएस्ट होस CPU कोस्ट पर आयो एटा आमादेर IO incentive वर्कलोडे जोन्नों आमादेर प्यार भार्च्वाल स्काजी controller के आमरा यूज करते बारी नेक्स्ट आमी चोले याच्छे आमादेर harddix type हेर उपर आमरा जानी आमादेर harddix type मुलो तो चार्द धरोनेर harddix type होए थाके एक्ट होच्चे पाटा जेटा ओल लीगासी type पाटार फुल्पामार रो पैरलाड advanced technology attachment तार पड़े आसे SATA सिरियाल advanced technology attachment तर पड़े आसे SCSI, small computer system interface एबाँ SSD Solid state drive एबाँ advanced SSD जे भर्षान ता आमादे सामने आकोन एट प्रेजेंट आजे शेटा होलो NBME NBME फुल्पाम होलो आमरा जानी non-volatile memory express NBME फुल्पाम होलो non-volatile memory express आचा पोथो में आमरा चोले आसी पाटा, पाटा की बोल छे आमरा जानी एटा आमादेर फर्स्ट मार्केटे आस निया से Compact and Western Digital WD 1986 से एटा शादांतो 8GB कापासिटीर होए थाके maximum एबंग टांस्पर रेट 133 माने एक्सो टेतरी सेंबी पार सेगेंड होए थाके एटा आमरा जानताम एटा आमादेर आइडी केविल तेके कनेक्ट कड़ा होतो फ्लॉफी डाइफ हे जोनो 34 पी नेर एबंग आमादेर अप्टिकल डिक्स एबंग हाट डिक्स हे जोनो 40 पी नेर आसतो एचाड़ा एर पड़ जो दिया आसी एर पड़ जो दिया आमरा देखी ताले आमादेर साटा साटार फुल्फाम अच्चे सीरियाल आडवांस टेक्नोलोजी अटाजमेंट एई सीरियाल आडवांस टेक्नोलोजी अटाजमेंट पाटात तेके आमादेर आडवांस टेक्नोलोजी एबंग एटा पावर कंज्यूम पाठात तेके कम एटा स्पीड होए थाके आमादेर 200 तेके 300 MPS पोजुनत आमादेर मैक्सिमाम स्पीड दिये थाके एबंग एर केविल लिमिट एक मीटर होए थाके नेक्स्ट आमड़ा जोदी देखी ताले आमादेर स्काजी स्मॉल कंप्यूटर सिस्टेम टेक इंटरफेस स्काजी होच्छे शाटा एबंग पाठार एडवांस टेकनोलोजी एटा मैक्सिमाम 305 MPS पास सेगेंट आमादेर टांसफार डेट दिये थाके एबंग आमादे जे पार्सनल कंप्यूटर यूज कोड़ी आमादे रिप्लेस होए गा छे स्काजीर पोड़ी बद्ते यूस्वी यूनिवासल सिरियाल बास एर पड़ा आशे स्सेस्टी सॉलीट स्टेट डाइप सॉलीट स्टेप डाइप आमादेर आडवांस जे आमादेर थार्ड जेनाशन कंप्यूटर यूज कोड़ा होतो एटा फास्ट बूट एबंग मैक्सिमाम 555 MbE पास सेगेंट स्पीट सापोट करे एबंग एई एसेस्टी नेक्स्ट भेरियेशन होलो आमादेर NBME जेटा आमरा बोल्लाम नॉन वलेटाइल मेमोरी एक्स है